हेलो स्टूडेंट्स, हम यहाँ पर जल अवशोषण का सेकंड पार्ट जो देख रहे थे उसमें हमें जल अवशोषण से संबंधित जो क्षेत्र है, जिसे कि हम मूल रोम क्षेत्र या जड़ क्षेत्र कहते हैं, उसके बारे में विस्तृत अध्ययन हमें करना है। इस विस्तृत अध्ययन की जब हम बात करते हैं तो हमें रूट एरिया को विस्तृत रूप में पढ़ने की आवश्यकता पड़ती है। यदि हम रूट एरिया को देखें तो रूट एरिया मुख्यतः चार भागों में डिफाइन होता है, जिसे हम क्रमशः रूट कैप, जो कि सबसे पूर्व वाला भाग होता है, जो सबसे आगे होता है, जो सबसे ज़्यादा विरोध सहन करता है, रूट कैप जिसे हम एपिकल पार्ट भी कहते हैं, वो होता है। उसके पीछे वाला जो भाग होता है, जिसे एपिकल क्षेत्र के पीछे वाला भाग, जिसे विभ्यज्योतिकी क्षेत्र कहा जाता है, मेरिस्टेमेटिक रीजन कहा जाता है, ये वो क्षेत्र है जहाँ पर कोशिकाओं का विभाजन निरंतर चल रहा होता है। कोशिकाओं का विभाजन निरंतर चल रहा होता है और कोशिकाओं की संख्या निरंतर बढ़ रही होती है। इस क्षेत्र द्वारा मुख्यतः सॉल्यूट्स का अवशोषण किया जाता है, जबकि इसके पीछे वाला जो क्षेत्र है जिसे इलोंगेशन, जिसे इलोंगेशन भाग कहा जाता है, ये वो क्षेत्र है जिसे हिंदी में यदि हम कहें तो दीर्घीकृत क्षेत्र कहा जाता है। यानी अगर हम बात करें एपिकल, मेरिस्टेमेटिक और उसके बाद वाला जो भाग है वो है इलोंगेशन पार्ट। इस इलोंगेशन पार्ट को मैं अगर हम कहें तो इसे दीर्घीकरण क्षेत्र भी कहते हैं। दीर्घीकरण क्षेत्र इस वजह से क्योंकि जो विभाजन हो रही जो कोशिकाएं हैं वो अपने आकार में वृद्धि करती हैं। संख्या में तो विभेदों के क्षेत्र में हो रहा है, जबकि आकार में जो वृद्धि है वो वृद्धि इलोंगेशन पार्ट में होती है, जिसके परिणामस्वरूप कोशिकाओं का आकार बढ़ता है एवं मूल की आकृति बढ़ती है, मूल का आकार भी साथ के साथ बढ़ता है। चौथा और जो सबसे इम्पोर्टेंट पार्ट है वो पार्ट कहलाता है मैच्योर पार्ट, जिसे हम रूट का जड़ का परिपक्वन क्षेत्र भी कहते हैं। यह परिपक्वन क्षेत्र पर अधिकांश मात्रा में रूट हेयर्स उपस्थित होते हैं। ये रूट हेयर्स जल अवशोषण का कार्य करते हैं। तो जल अवशोषण का जो सर्वाधिक कार्य है वो मुख्यतः मैच्योर पार्ट द्वारा ही किया जाता है। तो ये यहाँ पर हम देख रहे हैं कि चार भाग जो हैं बहुत ही विशेषतः डिवाइड होते हैं जो रूट्स के पार्ट हैं। इन रूट्स के पार्ट के बाद हम यहाँ पर नेक्स्ट पार्ट में यदि हम देखें तो हमें स्ट्रक्चर ऑफ रूट यहाँ पर नज़र आती है। इस स्ट्रक्चर ऑफ रूट्स को यदि हम देखें तो आपको कुछ संरचनाएं बहुत भली भांति नज़र आएंगी। आप इस डायग्राम को ऑब्जर्व कीजिए। इस डायग्राम में आपको कई चीज़ें ऑब्जर्व होंगी और नज़र आएंगी जो आपको आगे जाकर के काफ़ी हेल्पफुल होंगी। तो यहाँ पर हमने कहा कि रूट हेयर्स जो हैं मैच्योर पार्ट में पाया जाता है। ये रूट हेयर्स जल अवशोषण की सतह को बढ़ाते हैं ताकि अत्यधिक मात्रा में जल का अवशोषण किया जा सके। विभिन्न पादपों में अलग-अलग भागों द्वारा जल का अवशोषण किया जाता है। जैसे कि अगर हम बात करें ब्रायोफाइट्स की, एल्गी की, तो वहाँ पर राइजोइड्स और प्रोथैलस वगैरह जल अवशोषण का कार्य करते हैं, जबकि टेरिडोफाइट्स, जिम्नोस्पर्म व एंजियोस्पर्म में वाटर एब्जॉर्प्शन का कार्य मुख्यतः रूट्स द्वारा किया जाता है। तो स्ट्रक्चर ऑफ रूट की यदि हम बात करें तो आप यहाँ पर देखेंगे एपिडर्मल भाग का मॉडिफाइड फॉर्म जो है वो है रूट हेयर। ये रूट हेयर यहाँ पर सॉइल पार्टिकल्स के टच में रहता है। इन सॉइल पार्टिकल्स के थ्रू ये वाटर को एब्जॉर्ब करने का कार्य करता है। रूट हेयर मुख्यतः एक एम एम से लेकर एक सेंटीमीटर तक लंबे हो सकते हैं। इसमें इसकी आउटर मेम्ब्रेन मुख्यतः पैक्टिन की बनी होती है, जबकि एपिब्लेमा या एपिडर्मिस के नीचे वाला भाग कॉर्टेक्स का होता है। और यहीं से इस रूट हेयर से जल का अवशोषण होकर कैस्पेरियन पट्टिका, कॉर्टेक्स और अंततः जो है जाइलम फ्लोएम तक वाटर का फ्लो करता है। तो यदि हम यहाँ पर रूट ऑफ स्ट्रक्चर देखें तो मैंने आपको ये डायग्रामेटिक वे में यहाँ पर रिप्रेजेंटेड किया है, जो कि आप भली भांति देख करके जान सकते हैं। यदि हम यहाँ पर स्ट्रक्चर ऑफ रूट की बात करें तो शाकीय पादपों में रूट हेयर्स की संख्या बनस्पत अधिक होती है। याद रखिएगा, जो हर्बेशियस प्लांट होते हैं उनमें रूट हेयर्स की संख्या अधिक, जबकि वुडी जो प्लांट होते हैं, काष्ठीय जो पादप होते हैं, उनमें इनकी संख्या क्रम अपेक्षाकृत कम होती है।
इसी प्रकार यदि हम यहाँ पर बात करते हैं एंजियोस्पर्म में रूट हेयर्स अधिक जबकि जिम्नोस्पर्म में रूट हेयर कम पाए जाते हैं। आप देखिएगा एंजियोस्पर्म में रूट हेयर्स अधिक जबकि जिम्नोस्पर्म में अपेक्षाकृत रूट हेयर्स कम मात्रा में पाए जाते हैं। ये मूल रोम मुख्यतः और एक और बात, जल निमग्न पादप जो होते हैं वाटर वीड्स, उनमें रूट हेयर्स एब्सेंट होते हैं। क्यों होते हैं? क्योंकि वो जल में डूबे हुए रहते हैं। जो उस पादप की होल सरफेस, जो पूरी सतह है, वो जल का अवशोषण करती है। इस वजह से उनमें रूट हेयर्स की अनुपस्थित होती हैं और वहाँ पर जड़ें अल्प विकसित प्रकार की पाई जाती हैं। अतः उनमें रूट हेयर्स, जल निमग्न पादपों में रूट हेयर्स मुख्यतः अनुपस्थित होते हैं। ये मूल रोम नलिकाकार होते हैं, अतिवृद्धि के रूप में बाह्य त्वचा पर उपस्थित होते हैं। अभी आपको बताया मैंने एक एम एम से एक सेंटीमीटर तक इनकी लंबाई होती है। ये मुख्यतः अशाखित संरचनाएं हैं। याद रखिएगा कि कोई भी जो मूल रोम है तो वो मूल रोम इस प्रकार का है, तो उस पर कोई ब्रांचेस या शाखाएं नहीं पाई जाएंगी। ये मृदा के कणों से चिपके चिपकने में सहायक होते हैं। मुख्यतः ये पैक्टिन की बनी होती हैं जो कि मृदा के कणों से चिपकाने में सहायक होता है। मूल रोम में एक अतिविकसित केंद्रक होता है, रिक्तिका पाई जाती है। मूल रोम का जीवन काल कुछ दिनों का होता है तथा इनके पश्चात नए मूल रोम का निर्माण होता है। रूट हेयर की सेल वाल सॉल्यूट सॉल्वेंट दोनों के लिए पारगम्य होती है। तो ये एक बहुत ही शॉर्ट डिस्क्रिप्शन था जो कि हमें पढ़ना था। इसके बाद अवशोषण का जो मुख्य मार्ग वगैरह हैं उसके बारे में अध्ययन करेंगे। धन्यवाद।